अपने आम के बागिचा में और हमारे पीछे आप देख पा रहे हैं हमारे घर के बच्चों को यह अनीवा अपनी वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए यह यह वी बाट तो आप देखी पा रहे हैं अपने चैनल अशर के आश्याना में तो अभी दो पहर के तीन बज रहे हैं मैं अपने घर के छट पे हूँ और आप लोगों से बात कर रहा हूं आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ अपना बागिचा और उसके पीछे एक नदी है जो कि बसाते टाप में भरी होती ह है लेकिन अभी पानी कम होगा अपने गां की नदी जो काफी खुशूरत है अच्छे बशाट के टाप में और भी ज्यादा खुशूरत हो जाती है लेकिन कोई नहीं पैपलों को जीताना मेरे यहां पर बहुत मज़ा रहा है मैं इतने दिन बात पेबर चड़ियू और गर्मियू में हम नहीं सेखा थे क्योंकि चूटे बहुत हाटी थी और मैं अभी चार गई यहां बहुत मज़ा रहा है यहां थोड़ा और रुप चाहिए तो अब हम लोग जा रहे हैं नदी की दिखाने के लिए नदी का नाम है कमला नदी आप लोग ने नाम जरूर चुना होगा कमला नदी का तो वहीं हम तो कमला नदी पर जा रहे हैं तो आप लोगों को दिखाते हैं झाल झाल जैसा कि मैंने कहा था कि आप लोगों को मैं अपने गाउं का नदी दिखाऊंगा तो मैं पहुंच चुका हूँ नदी के सिनारे और यह आपको हमारे पिछे देख रहे हैं इसी नदी का नाम है कमला नदी जो आप लोगों ने नाम सुना होगा पहले भी तो यही कमला नदी है लेकिन अभी पानी आपको बहुत कम दिख रहा है क्योंकि अभी बर्सात का टाइम नहीं है यही नदी पूरी खतरनाक हो जाती है पानी पूरी भरी रहती है तो काफी अच्छा लगता है देखने वे लेकिन खतरनाक भी हो जाती है लोग आ चुके हैं एदम जश्ट नदी के पास एदम नीचे काफी उपर साइट से काफी नीचे हैं देखिए सब बाकी लोग उपर में हैं हम लोग नीचे आ चुके हैं जश्ट नदी के करीब तो आप मैं आप लोगो पीछे का व्यू देखाता हूं जो काफी सुहाना है सेंसेट हो रहा है और काफी अच्छा लग रहा है यहां पर आके अभी मैं सेंसेट आपको दिखाना चाहूंगा लेकिन साहिद आपको कैमेर सेंसेट हो रहा है लेकिन यहां से कमरा से दिखने ही पा रहा होगा तो मैं आप लोगों को बैक कमरा करके दिखाऊंगा सेंसेट काफी प्यार है बाकि अच्छा रहा है कर अर्वेक दो फैनली हम लोग ने लुट नदी घुम लिया काफी टाइम बाद नदी पे गया आ जो कि हमारे गार के पीछे ही है लेकिन कभी जाना नहीं होता है लेकिन आज आप लोगोग दिखाने के लिए मैं नदी पे खास करें गया तकि मैं आप लोगों को दिखाऊ हूँ अपने इंतर से को दिखाऊ हूँ कि महारी गाओं में भी रीवर है बच्छे लोग भी घूम लिए और बच्छे लोग से पूछते हैं कि उन्हें कैसा लगा तो बताओ कैसा लगा मुझे तो बहु करें और कमेंट करें और शेयर भी करें तो फैनली गाइज हम लोग ने नदी घुम लिया नदी घुम के हम वापस आ चुके हैं और मैं अपने आम के बागीचे में हूँ जो आप देखी पा रहे होंगे मैं मेरे पीछे इतना भी पेर आपको नजर आ रहा है यतनी पी नजर कर आ रही है सब मैंगोगी ट्री है और आम के सीजन में यहां पर काफी सारा आम फलता है पेर में तो गाइस हम लोग ने आज रीवर देखा और आम का गार्डेन देखा तो आज के लिए बस इतना ही अगर हमारा वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैन